Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं anda chingari की रेसिपी। बहुत ही शानदार रेसिपी है और कम वक्त में बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमने चार उबले हुए अंडे ले लिए हैं और इन अंडों को हमें इस तरह से कट करना है कि एक अंडे को हम चार पीसेस में डिवाइड कर लें। और दूसरी तरफ मैंने एक बोल में दो अंडों को तोड़ लिया है। इसमें एक चौथाई टीस्पून या फिर स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। नमक आप यहाँ पर ज़्यादा मत ऐड कर दीजिएगा। तो अब यहाँ पर हमने एक tbsp जितना बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें ऐड कर दिया और इसे अच्छे से फेंट लेंगे। अब एक पैन में एक tbsp तेल गरम करने के बाद हमने जो अंडे फेंट कर रखे हुए हैं वो इसमें ऐड कर देंगे और इसे इस तरह से ऐड करेंगे कि ये अच्छे से पूरे पैन में स्प्रेड हो जाए। तो देखिए इसे लो फ्लेम पर पकते हुए एक मिनट हो चुकी है। तो अब हम इस ऑमलेट को क्रम्बल कर लेंगे। बहुत छोटे टुकड़ों में नहीं, थोड़े-थोड़े मोटे टुकड़ों में हम इसे क्रम्बल करेंगे। और जब ये पक जाएगा तब हम इसे इस पैन में से निकाल लेंगे। अगर हमने इसे इस पैन में ही रहने दिया तो ऑमलेट थोड़ा टाइट हो जाएगा। तो इसे निकाल कर एक साइड में रख देंगे। और अब एक पैन में तीन tbsp तेल गरम करने के बाद इसमें हाफ टी स्पून जीरा ऐड कर देंगे और जीरे को चटकने देंगे। फिर इसमें ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने जो प्याज ली है इसको हमने ज़्यादा बारीक नहीं काटा है। अगर आप चाहें तो इसे ऑमलेट कट भी कर सकते हैं। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे एक हरी मिर्च। तो हरी मिर्च को भी हमने इस तरह से बारीक काट लिया है। और प्याज को गोल्डन होने तक हम तेल में फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से प्याज का कलर जब थोड़ा सुनहरा होने लगे तब तक हमने इसे फ्राई कर लिया। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और टमाटर के सॉफ्ट होने तक इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। तो तीन से चार मिनट तक फ्राई करने के बाद आप देखेंगे कि टमाटर थोड़े सॉफ्ट होने लगे हैं। तो इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ tbsp अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ सूखे मसाले। तो सूखे मसालों में हमने यहाँ पर लिया है एक tsp नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक tsp धनिया पाउडर और एक tsp लाल मिर्च पाउडर।
और इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर टमाटर को काट कर ऐड किया है। अगर आप चाहें तो टमाटर का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं या फिर ग्रेटर की मदद से टमाटर को ग्रेट करने के बाद ऐड कर दें। तो मसालों को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम इसमें एक चौथाई कप पानी ऐड कर देंगे। अच्छे से मिला लेंगे और मसालों का कच्चापन दूर होने तक हम इसे लो फ्लेम पर खुले में दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। तो मसालों का कच्चापन दूर होने तक हमने इसे खुले में दो से तीन मिनट तक भून लिया है और अब हम इसे कवर कर देंगे ताकि मसालों की भुनाई अच्छे से हो जाए और हमने जो टमाटर ऐड किए हैं वो भी अच्छे से गल जाए। तो देखिए टमाटर के गलने तक हमने इसे पाँच मिनट के लिए पका लिया है। तो आप देख सकते हैं कि मसालों की भुनाई अच्छे से हो चुकी है और इसमें से तेल भी रिलीज़ होने लगा है। तो इस स्टेज पर इसे एक बार चला लेंगे। तो इस स्टेज पर हमने जो पहले ऑमलेट बनाकर रखा था जिसे हमने क्रम्बल कर लिया, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो आपने देखा कि इसकी रेसिपी इतनी आसान है। जब आपको कुछ समझ ना आए कि आज क्या बनाएं तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही कम समय में बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। तो देखिए हमने जो ऑमलेट ऐड किया था उसे अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हमने जो बॉईल किए हुए अंडे रखे हुए हैं उसे भी हमने इसमें ऐड कर दिया और साथ ही में हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। तो हमने सिर्फ आधा कप पानी ऐड किया है। मिला लेंगे इसे और अब हम इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर पकने देंगे। तो देखिए इसे लो फ्लेम पर पकते हुए पाँच मिनट हो चुकी है। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि anda chingari बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला। साथ ही में ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे अच्छे से मिला लेंगे और सर्व कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।